जिवाल जाएंगे हैदरबाद रोहित के परिवार जे करेंगे मुलाकात के इंद्रिय मानव संसाधन मंत्राले की दो सदसे टीम आज सौन सकती है रिपोर्ट दिल्ली में सूटकेस में महिला की लाज मिलने से संसनी मयूर विहार इलाके में रिक्षे पढ़ने जाया जा रहा था बैग तफ्टीश विजिटी पुलिस नितिश राज में भीड रेकिया खूनी इंसाफ बैंक में डाका डालकर भाग रहे अपरादी का काटा हाथ रूपस्पूर इलाके में एक लाग सब्तर हजार की लूच के बाद भड़ते लो 26 जन्वरी से पहले आतंकी हमले के खत्रे के बाद अलाट आईबी ने बंगलादेशी नमबर पर हुई बाच्च्वीट को किया रिकॉर्ड बड़े आतंकी हमले की साजिश का खुलासा रॉइडा में आईटी बीपी के आईजी की गारी चोरी होने से हड़कम सेक्टर 23 से गायव गुई नीली बत्ती लगी टाटा सफारी पठान को ठमने से पहले भी छीनी गई थी स्पी की गारी आज दिली के वी आईपी लुचियन जोन समयत कई इलाकों में रहेगी पानी की किल्लत पानी में अमूनिया के स्थर में बड़ोधरी के कारण बंद रहेंगे दो वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट और चीन की एक पठाका फैक्टरी में लगी भीशण आग हादसे में तीन लोगों की मौत परेपन लोग घाया प्रेक के बाद एक बार फिर से अब सभी कास प्वागत है और आज की जानकारी जो हम आपको दे रही है वो ये दे रही है कि आपके बंचों की कुछ अटपटे सोभाव होते है और जिन सोभाव के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं वो तीन तरीके के सबसे पहले हम जिद्धी सोभाव के बारे बात कर चुके हैं वो भी एक्स्ट्रीम जिद्धी और दूसरा हमने गुमसुम रहने वाले बच्चों के बारे बात की अब जब बात करने जा रहे हैं वो है बड़ बोला प। पॉझ्जहा बच्यों के मुँसे बच्यों जैसी ही बात अच्छी लगती है लेकिन अक्सर जब बच्चे बहुत बड़ी-बड़ी बाते बोल जाते हैं और कई बड़े लोगों के बीच बैट कर ऐसी बाते बोल जाते हैं तो अखसर जो बड़े बुड़े होते हैं जो बच्चों के बूद से बड़ो बड़ो वाली बाते निकलवा देते हैं बिल्कुत बढ़ो बढ़ो वाली बात हैं और बड़ी बड़ी बात हैं चलिए देखते हैं कौन कौन से ग्रह इसकी पीछे जिम्मेदार है और क्या बेवारिक लक्षन इसकी पीछे हैं बच्चे जब 5 वर्ष के हो जाते हैं मनलब 4 के उपर तो उन पर सूरे का प्रभाव अपने आप बढ़ जाता है एक डम से बढ़ता है मनलब अचानक बढ़ता है बच्चा जन्म के बाद 4 वर्ष तक मा को भुगता है मनलब चंद्रमा का प्रभाव और चार से आठ वर्स तक सूर्य का प्रभाव अर्थात्पिता का भाग्य अपने साथ कनेक्ट कर लेता है यह अपने आप साश्वत्मियम प्रकृत्य अपने आप सोताहे सब करवाती है यह दि बच्चे का जन्म रविवार या गुरुवार के दिन हुआ हो ध्यान पूर्वक समझें अबाब बातों को अपनी घहराई तक लेया सूर्य आत्मा का कारक है सूर्य के साथ जैसे बच्चे का कनेक्शन हुआ बच्चे के अंदर एक अपने आप दरीना पना गया एक व्रहत्थ सुभाव की तरफ बच्चा बढ़ गया बब्रहश्प्यतिवार के दिन जन्म हो तो भी इस प्रकार के संभावनाय बनती है एक संकेत और होता है ऐसे बच्चों को मंगलवार की दिन कुछ न कुछ चोट भी लगती रखती है यह अभी एक संकेत है यह संकेत पानिएगा इसकी पीछे कारण यह नहीं है एक संकेत हम दे रहें कि ऐसा है तो बच्चा आपका बहुत ज़्यादा बोलने वाला होगा बड़ी-बड़ी बातें बोलेगा बच्चे के चंद्र छेत्र पर ये पोर्शन जहां दीजेगा चंद्रमा के छेत्र पर अगर बहुत ज़्यादा क्रॉस बना है तो बच्चा बहुत ज़्यादा बड़ बोलेपन का शिकार रहेगा खुब बोलने वाला रहेगा यहाँ से संकेत मिलता है जन्म की समय मा को खुब कश्ट मिला होगा यह भी बहुत बड़ा संकेत है जंद्रमा छेत्र पर तभी तो क्रॉस बना है तो भी बच्चा बहुत ज्यादा बड़ बोलेपन का शिकार रहेगा जो कि आपको कई बार सर्मिन्दिगी महसूस हो जाएगी पार्टी में गया है अचानक से कुछ बोल गया अब आप क्या कर सकते हैं मार भी नहीं सकते हैं वैसे मारना तो कोई दबा है नहीं एक सीमा तक ही हाथ उठाना चाहिए दुतिय भाव में यदि मंगल होगा बच्चे के अब यहां हम जो तशिय कारण दे रहे हैं ग्रही कारण दे रहे हैं दुतिय भाव में यदि मंगल रहेगा तो बच्चे के अंदर इस प्रकार का सभाव आ जाएगा दुतियस्त मंगल दोश देता है राहु के साथ दुतियेश मिलकर की दोनुगर पंचम भाव में बैठ जाए तो वाकई आप मान कर चलिए कि 10-20 दाडियों का असर एक साथ बच्चे के अंदर रहेगा जैसे बड़े बुजर्ग होते हैं हर जगह खुब बोल जाते हैं कि उनका सम्मान होगा उनकी बात मानी जाएगी बच्चा भी यही चाहता उस समय कि उसकी बात मानी जाए उसका सम्मान हो शनी या दुतियेश दोनों में से कोई चर राशी में हो मेश, कर्क, तुला, मकर, ये चार राशियां, चर राशियां, सूर्य और बुद्ध का संबंध यदि लगन से हो, तो भी बच्चा बड़ बोलापन का सिकार रहेगा, खूब बोलेगा, चर लगन हो, मेश लगन, कर्क लगन, तुला लगन, मकर लगन, जिसमें से अगर लड़ चंद्रमा की दशा में भी बच्चे बहुत जादा बोलते हैं, ये भी हमने अपने अनुभव में पाया है, जो कि दशा बीतने के साथ बच्चे का सभाव बदल जाता है अपने आप, तो अगर इस प्रकार की योग हैं, तो आप मान कर चलें, निश्चित होकर रहें, कि बच्चे का सभाव नहीं बदलेगा, बच्चा जब बड़ा होगा, बड़े के बाद फिर बड़ा होगा, तो और जादा बोलने वाला हो जाएगा, अपने आगे किसी की नहीं सुनेगा, सिर्फ अपनी बात रखेगा, बात में ये सारी आतने दिक्वत का भी सभब बन जात हाँ कर सकते हैं, बच्चे तो देश का भविश्य होते ही है, अब देश की बात आई है, तो देश से याद आया कि 26 जनवरी आने वाली है, 26 जनवरी जब हमारा सम्विधान लग हुआ था, हर एक नागरी को उसका अधिकार मिला था, वो सारी चीजे हमें मिली जब ये देश लोकतंत्र बन गया, और इस लोकतंत्रिक देश के अंदर रहकर, हर इंसान ने वो आजादी की सास ली, जब आज, खुलकर हमी कह सकते हैं कि येस, वी आर इंडिपेंडेट और वी आर स्टेबल, जी हाँ, और इसी को लेकर हमारी अखास पेशकश लेकर आ रहे है, जैहिन, जो 26 जन्वरी पर हम आपको दिखाएंगे, लेकिन एक दिन पहले से तयार रहेगा, क्योंकि कल आज और कल, का भी पीछे नहीं रहता है, जादगारी देने वे, चलिए उसके एक जलक देखते हैं बंदे मातरम अब खास अक्षर जो आपके दिन को बना देता है, जो आपके दिमाग को तयार कर देता है, जो आपके भागी को बढ़ा देता है आपका खास अपना प्रिय साथी लगी अक्षर दिरांके किस जनवरी 2016 दिन गुर्वार मेश के लिए साक्षर है और विशप के लिए छोटा आ मेथुन राशी लाख्षर और करक के लिए मां सिंग राशी के लिए काक्षर है और कन्या के लिए ना तुला राशी के लिए जाक्षर और विश्चिक के लिए बड़ी ई धनुराशी के लिए पाक्षर है और मकर के लिए ओ कुम्बराशिक के लिए छोटा उ अक्षर है और मीन के लिए हाँ आपके समक्ष अब आप 24 गंटे हसेंगे क्योंकि आपको मिल गया है आपका हमसफर लखी अच्छ और हमारे पस बहुत सरी मेल भी आती है अगर आपका कॉल नहीं लग पा रहा है या फिर आप अपनी बात को फोन के जरीये समंच तक पहुचाने में थोड़ा सा ऐसा है चता महसूस करते हैं तो आप अपनी समस्था है हमें मेल कर सकते हैं लगता टीवी स्क्रीन पर आपको हमारी इमेल आईडी वी नजर आएगी उस पर हमें मेल जरू कीजिए और जैमिन नहीं में मेल किया हम दबा से चाहिए जैमिन नाम है जैमिन नाम है जै-ए-वाई-ए-ए-म-I-N जैमिन और थोड़ा दिफरेंट नेम है तो इसका डेटों बट नोट कीजिए 21.1967, 1966 और नौबज के पाच मिनट रात के एहनदाबात का जाद़ जैमिन जी आपको हापी वाला बर्दे बिल्कुल माई तरब से भी बहुत शुक्त कामना है भी है लेकिन की जो सबस्य है अचारज जी बहुत जादा गंबीर है और बिजनस में लास्ट 20 सालों से लोगों से धोका ही मिलता आ रहा है हर एक काम आकर एंच में आकर रुक जाता है बहुत जादा कर्जा हो गया है दो साल की बच्चे भी है और कुछ सूज नहीं रहा है और जो यह अंतिम लाइन ही नोने लिखी है बहुत ही दुख़द है और संजीदा है जो कि मैं बोलना भी नहीं चाहती हूं लेकिन लोगों का एक निशानी है और कुंडली में आपके दिरगायुश योग है तो एक खयाल भी लाकर के अपने मस्तश को एक पल के लिए भी नुकसान की तरफ क्यों ले जाए बनने का योग होता तो हम बोलते ही आपकी कुंडली में 87 से उपर की अवस्था आपकी दिखाई द मिलेगी अगर आप अपने इस व्यापार को मा और पत्नी के नाम पर कर देते हैं आपके नाम से व्यापार इसलिए नहीं चल पारा क्योंकि छटे भावे मगर आशिका आपके बुद्ध है चनी की महादशा है अपने व्यापार को आप विदेश से जोड़ें किसी भी तरह स चले जाते हैं दो चीजों का ध्यान रखें कट योर कोट एकॉर्डिंग और उक्ला तेते पाव पसारिये जाते लावी सोज इस सूत्र को आप अपने हिर्वे में आप साथ जरूर करिएगा जिससे आप ज़्यादा पाव ना फैला पाए धीरे धीरे मना धीरे सब कुछ हो माली सीचे खेत को लितु आए फल हो मस्तुष्क में सिर्फ यही भाव रखिएगा कि धीरे धीरे चरह वेती चरह वेती चरह वेती जब आप चलते रहेंगे तो निश्चित रूप से अपने गंतवे तक पहुंचेंगे आज आपका जनम दिवश है कम से कम तीन लोगों को भोजन करा दीजेगा दिन धनने के बाद और कुछ वश्त्र का दान अपनी स्वेक्षा से जरूर करवा दीजेगा निश्चित रूप से आपका भाग्योदर हो जाए और जली इसी के साथ हम यहां पर ब्रेक के लिए रुक रहे हैं बस पौरन हाजिर होते हैं कुछ ही देर झाल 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 रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस क्रीम और फेस वश्च इसमें हैं बारा खास आयुर्वेदिक जरी बूटियों का संतलित मिश्रम यह कोई कॉस्मेटिक नहीं आयुर्वेदिक औशिदी है चेह में चोर हो रहे हैं बेखो क्या आपको घर में दुकान सुरक्षत है सुरक्षत की अगर बात करें तो सिर्फ ताला काफी है पेश है साइरन लॉप ऐसा ताला जो साइरन से लेस है इसे खोलने के कोशिश होने पर इसका तेज साइरन सिर्फ आपकी ही नहीं आपके पड़ोशे के लिए दोगे है और चोरों के पास भाबने के अलावा कोई आप्शन नहीं होगा सुरक्षत का दूता नाप साइरन लॉप और इसका साइरन सिर्फ ओरिजिनल चावी से ही बनतिया जा सकता है तो आज ही ले आए अपना और बूप करने के लिए स्क्रीम पर दिये गए नमबर पे खोल या एसमेस करें और ले आएगा साइरन लॉक्स अपना घर परिवाब इव वकार 44 इव निश्श्टा झाल झाल तो बच्चों के अलग-अलग सोभाव के बारे में तो हमने आपको सचीत करी दिया है कि कौन से कारण होते हैं लेकिन महा उपाय जो की अचारी जी आपको देरा चाह रहे हैं आई सबसे पहले जाल लेते हैं वो महा उपाय नोट कर लिजेगा एक ऐसा उपाय जो आपके बच्चे के हर तरह के अशुब सभाव को शुबदा की तरफ ले जाएगा एक पीपल की लखडी आप ले लिजेगा नोट कर लिजेगा आपके समक्ष स्क्रीन पर बहुत छोटी सी लखडी लिजेगा इतना से बस और तुलसी की पत्ती के रस से लखडी को पुरा गीला कर ले लिजेगा आठदस पत्तियां ले लिजेगा उसको पीस करके हलका सा रस निकालिए और लखडी को उसमों डुबो दीजेगा इसके बाद हल्दी यीला करके उस पर साथ बार बिंदि लगाईए उसी लगरी पर साथ बार टच करिए और लाल धागे से बात करके साथ दिन के लिए बच्चे के कमर में बान देजिए लड़का लड़की दोनों के लिए जो बारे वश तक के अंदर में हैं आठवे दिन उसको खोलिये और ले जाकर पीपल के नीचे रखाईए गा जैसा भी सभाव था आशुप था गुमसम रहता था बहुत ज़्यादा जिद्धी था बहुत ज़्यादा बड़ बोलापन था हर तरह के अशुप प्रभाव को शुपता में बदल देगा एक सामाने बच्चों की तरह आपका बच्चा महसूस होगा और बहुत जल्द इसका रिजल्ट आपको दिख जाएगा और चलिए बिल्कुल बारी आ गई है आज के केचिन पिचारे की आई जा लेते हैं मौसम गुलाल लेके तरवाजे मिरे आए मिसरी सी बात हवाई कानों में कह जाए मेरे भी दिखा है सपना सपना लेका है मेरे दिखा सपना तो गलत पैमियों का पिटारा बिल्कुल हो जाएगा बंच जब ये खुलेगा केचिन पिटारा और क्या है आज के इस केचिन पिटारे में आई जा लेते हैं गलत पैमिया अर्थात एक शक का ही रूप होता है आपको शक अगर हो रहा है आप गलत पैमियों के सिकार हो रहे हलका सा भी दिवाग में आ गया तो एक कीड़ा है वाकई शुरुवात में इसादा जीने कहा था कि ये दिमक है प्रिश्ट को खा जाता है ना हो ऐसा आपका रिस्ता हमेशा ताजा बना रहे, एक अटूट विश्वास उस रिस्ते में रहे, तो सामगरी इसके अंदर क्या है, पहले वो जानते हैं, इसके अंदर सामगरी आज जो है, खुलेगा आपकी स्किन को निगाह गड़ा के रखिएगा जीरा, जीरे का प्रियोग आज हम बता र और ये, अंग्रेजी में इसको क्यूमिन सीड कहा जाता है, भूख को ब्रहने वाला विश्यस मसाला है, आइरेन का लस्यम जैसे कई विटामिन इसके अंदर पाये जाते हैं, पहले कुछ जानकारी भी आपको देखी मिल जाती है, तो चाको पोशक तत्त भी जीरा प्रदान करता है, और बुद्ध, शुक्र, दो, शुभ और सौमे ग्रहों का जबर्दस्त प्रभाव इसके साथ जुडा रहता है, हरापन लेने के कारण बुद्ध के साथ कनेक्शन और एक सुगंध होने के कारण शुक्र का प्रभाव, एक अशोक के पत्ते पर तीन चुटकी जीरा रखना है, बस ऐसे, अंगुठा और तरजनी से मिला करके आप जीरा उठाईएगा, तीन चुटकी हो गई, और माचिस की तीली लगा करके हलका सा उस पर काजल लगा देजेगा, उस पत्ते पर, एक चुटकी नमक और एक टुकुडा कापूर का उस पर रख दीजेगा, डा जल्दी इसका प्रिभाव दिख जाएगा, और चलिए अब आपको बता देते हैं मेश से लेकर कंजातक का राशिभर, चलिए नोट कर लिजेगा, सुरुवात करते हैं मेश वालों से दिन कैसा वीतेगा, मंगल कारे संपन्न होंगे, परिवार का सहयोगा आज आपके साथ जुड़ा रहेगा पूरे दिन, बैगनी रंग आपके लिए शुब होगा और संसर्थ प्रसद का भाग आपके साथ है, विशब राशिभर, समझ जाओ का समधान पाएंगे लेकिन सेहर का ध्यान रखिएगा, सफेद रंग शुब है, 56 प्रसद का भाग आपके साथ है, बुटा हो सकता, कुछ पहार ले जाएगा, अनावश्यक चिंता सता सकती है, लाल रंग शुब होगा 56 प्रसद का भाग आपके साथ रहेगा, सुक्षा में रुकावट आ सकते सिंग्मालों को बड़ों का सयोग मिल रहा के सरिया रंग शुब बनातर प्रसद का भाग आपक देखिया दोपै धाई बजे के कारकरम की हमपारण हाजिर होते हैं रूप मंत्रा आयरवेदिक फेस क्रीम इसमें हैं 12 खास आयरवेदिक जड़ी बूटियों का संतुलिद मिश्रन ये चेहरे की तवचा में जमागर उसे अंदर से निखारे और अंदर से स्ट्रॉंग बनाए ताकि चेहरा रहे रोशन और अंदर से हो पोशन रूप मंत्रा आयरवेदिक फेस क्रीम और फेस वॉष यह कोई कोस्मेटिक नहीं आयरवेदिक और शिदी है वालकम बैक करेंगे हम आपको चलिए अब जाल लेते हैं तुला से लेकर मीन तक का राशी फल जी तुला वालों को लिए आज गुस्य पर नियंदर रखना होगा बढ़ों का अशिरवाद में काला रंगशुब है 300% का भाग्याप के साथ है और विश्चिक राशी मित्रों का सरयोग मिलेगा सतु परास्थ होंगे के सरिया रंगशुब होगा 54% का भाग्याप के साथ है धन्राशी रुकेहे काम आपके बनने लग जाएगे क्रोथ प्रक और बस कुछी देर में हम आपको दिखाएंगे देशर दुनिया की पचास बड़ी खबरें बस इतना ही और आज की जानकारी बहाद ही खास रही हमारे तमाम उन पेरिंट्स के लिए जो अपने बच्चों के इस तरह के स्वभाब से कही परिशानती अपने दान तो आपको मिली गया होगा लेकिन अचारी जी कल सुभा के लेकर आ रहे हैं बिल्कुल शायदा कल बहुत यूनीक नौलेज हम आप सब को देंगे कि हर किसी की एक वीक पॉइंट आपकी एक कमजोरी है वीकने से हमारी भी है आपकी भी है तो आप अपनी उस कमजोरी को जब पहचान जाएंगे तो अचारी जी का बहुत बहुत धनिवाद करेंगे तो आज के वारे इस कारिकरम में बस इतना ही तो कल सुभा आट बजे के कारिकरम में आपके वीक पॉइंट लेकर हम आएंगे लेकिन उपायों के साथ फलाल देखिए आप उसकी जलक आभी दीजिया में जासत नमस्कार अनंद इंडिया ना न अन्यांप करेंद लेकर। आनंद इंडिया आपके लिए लाए है नॉनी ब्लाक हैर माजिक शांपू जो सिर्फ 10 मिनिट में आपके सफेब बालों को नाचुरिली ब्लाक कर देगा ये है हर्बल और इसमें कोई भी हामफुल केमिकल्स नहीं है नाहीं पालर या सलॉन जाने की जरूरत और नाहीं किसी से रिक्वेस्ट करने की ये पहला ऐसा हैर कलर है जिसे आप खुद अपने हाथों से लगा सकते हैं बहुत ही क्विक, इजी और हैसल फ्री नॉनी ब्लाक हैर माजिक शांपू आपके सफेद बालों की प्रॉब्लम, हैर फॉल प्रॉब्लम, डैंडर्स प्रॉब्लम, स्कैल्ट की प्रॉब्लम, प्रूखे बालों की प्रॉब्लम को हमेशा के लिए मिटा देगा, नॉनी ब्लाक हैर मैजिक शांपू में आपको मिल रहे हैं पूरे इस पाउच, इसे आप अगर महिने में 3 बार यूज़ करते हैं, तो आपको मिलते हैं नाचुरिली ब्लाक हैर और आप ह हम आपके लिए लाए हैं सिर्फ 1460 रुपई में, मतलब आपका एक टाइम का खर्च हो रहा है सिर्फ 75 रुपई, जी हाँ, सिर्फ 75 रुपई में सफेद बालों से और बालों की सभी प्रॉब्लम से छुटकारा पाली जीए, और वो भी सिर्फ 10 मिनिट में, जी हाँ, 1490 रुपई में, 20 पाउच वाला नोनी ब्लाक हैर मैजिक शैंपू, आपको मिल रहा है सिर्फ 1490 रुपई में, इसे एक बार यूज करके देखिए, आपको जरूर पसंद आएगा, स्टॉक लिमिटेड है, सो, और डन नाव, नोनी ब्लाक हैर मैजिक शैंपू से सिर्फ 10 मिनिट में बदली अपने लुप्स को, ये है 100% हर्बल, ये आपको डाई के सारे जंजटों से बचाता है, ये आता है फ्रेस मिल के साथ, इसे लगाने के लिए आपको किसी की रिक्वेस्ट करने के भी कोई जरूरत नही है, ये इतना इजी कि इसे आप शावर लेते होए भी यूज़ कर सकते हैं, कि ये सिर्फ 10 मिनिट लेता है, सफेद बालों को कवर करने के लिए, और ये ना ही सिर्फ आपके सफेद बालों को काला बनाता है, बलकि आपके स्केल्प की समस्यों को भी दूर करता है, बालों को नरिश और बालों में लगा दिया, ये सारे बालों में evenly फैल जाता है और एक-एक बाल को cover करता है, सिर्फ 10 मिनट वेट कीजिए और दो दीजिए, ना ही डाई की तरह गंदा काला पानी बहेगा और ना ही बालों को घिस-घिस के साफ करने की जरुरत पड़ेगी, इसमें है शेंपू और कंडिशनर के सभी गुन, सूखने के बाद पाईए नेच्रल ब्लैक हेर, शाइनी भी और बाउंसी भी, मैं आपको 10 रीजन बताता हूँ, नोनी ब्लैक हेर मैजिक शेंपू को यूज़ करना चाहिए, पहला रीजन, इसमें कोई भी हामफूल केमिकल नहीं है, ये बनाय है हर्ब से और प्लांटshज से तो आपके बालो को किसी भी तरह की कोई प्रॉलम नहीं आने होते हैं, इसे लगाने के लिए आपको किसी के सामने की क्याना का जरुमक्जर करने की कोई जरुरत नहीं है, इसे आप शावर लेते टाइम भी 10 मिनट ब्ली कि लिए लगा सकते है इसमें डाई की तरह कोई भी स्ट्रॉंग इरिटेटिंग स्मेल नहीं आती है ये बालो को नरिश करके शाइनी और बाउंसी लूप देता है इसमें आपको मिलते हैं फूरे बीस पाउच इसे कोई भी अबाव वेटीन यूज़ कर सकता है ये इतना सेव हैजल फ्री है कि इसे आप एक बार यूज़ करेंगे तो दूसरों को जरूर रिकमेंट करेंगे नोनी ब्लैक हेर मैजिक शैंपू जेल फॉर्मेट वाला निटिशल शैंपू है आपको मिल रहा है सिर्फ 1490 रुपए में इसे एक बार यूज़ करके देखिए आपको जरूर पसंद आएगा स्टॉक लिमिटेड है ये ओडर आप अपने क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या कैश ओन डिलिवरी से प्राप्त कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से पेमिंट करने पर आपको मिलती है फ्री होम डिलिवरी सो ओडर नाव ख़बरों को देखने का हर किसी का अपना नजरिया होता है मैं तो सिर्फ सवाल उठाता हूँ आपके सवाल आपकी आवास बंकर लाइव इंट एर खबर हमारी वैसला आपका राजनेती के गलियारे की हर खबर संसक से सेविन आर सियार तर नजर है पुर्भान मंत्री कारियाले की गहमा गहमी पर दिखाएंगे बंद कमरों की फाइलों और फैसलों का सब रखेंगे पैनी नजर लाइंगे हर खबर आपके पास पूरे भरोसे के साथ लाइव इंडियार हम और हमारी फैसला आपका जो हम जानते हैं या जो हमने देखा है क्या वही सच है आईए आपको लेकर चलते हैं एक ऐसी दुनिया में जहां हर कहानी खड़ा करेगी कभी न खुलने वाला रहस क्या है